खेलो आइबरीवाइड वेलकम तो भार लेंडिंग पॉइंट आयम प्रिया मिस्रा वेस वीडियो इस रिलेटेट तू CSR का कब होगा जो CSR का नेक्ष्ट एक्जाम है 2020 का वो कब हो सकता है So expected date में आप लोगों के साथ इस वीडियो में share करने वाली हूँ कि expected क्या रह सकता है किस मन्त में exam conduct की जा सकती है और क्या कैसा scenario बनेगा अभी जो exam हुआ था in the month of January and अभी जिसका result वोगेड़ा declared किया गया So वो जो exam था वो आप लोगो को पता होगा कि 2021 का exam था उसे June session ये लोग लिख रहे थे जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहां पर लिखा गया है जो 17.3 को revised किया गया था score card for the examination of June CSIR UG Senate So ये June 2021 का exam था So guys यहां पर CSIR और NTA ने ये notification जारी किये थे कि जो CSIR है वो इस बार जो इस year में 2021, 22 में 3 times conduct किये जाएंगे So June session का exam 2021 का हो चुका है अभी इस year में 3 exams और conduct होने चाहिए थे क्योंकि 2021 December का exam remaining है और दो exam like is 22 के June का and 22 के December का तो इस हिसाब से total 3 examination होते हैं लेकिन इस बार और 2 ये examination conduct होगा So जैसे कि अभी CSIR का exam result साड़ा कुछ दे दिया गया है तो अभी कुछ में pending चीज़ नहीं है बस e-certificate आना बाकी है अभी जो session का भी complete हुआ June बाला तो बहुत जल्दी साड़ा कुछ हो गया exam and then result published वो लोग बहुत जल्दी कर दिये So within the one month साड़ा कुछ हो गया मतलब one to two months कह सकते है examination से result declare होने का time लगा So ये अभी का जो session है जिससे जो three times होना है So हम expect कर सकते हैं कि next notification जो है April to May में ये लोग दे देंगे और April के I think mid April तक की notification आज आना चाहिए जिसके हिसाब से one month का time रहेगा for the feeling of examination form So May के मेर तक application form फील करने के बाद हम expect कर सकते हैं कि last June या आज starting week of July में exam conduct हो सकता है So क्यूंकि जदी नहीं करेंगे तो फिर December वाले session का late हो जाएगा So guys हम July के first week में exam date expect कर रहे हैं जदी चीज़े normal रही COVID का situation भी अभी normal ही दिख़रा है So जैसे अपना काम NTA बहुत जल्दी जल्दी कर रहा है चीज़ों को time पे Like result, examination, answer keys and जो भी चीज़े हैं वो time के साथ करते हुए अभी result का बस आना बांकी है बस जो certificate अभी तक release नहीं किया है और वो UGC का काम है certificate देना So NTA most probably notification कुछ वक्त में जारी करने वाला है So I think चीज़े इस तरीके से ही होंगी कि one month का time दिया जाएगा for the filling of application form And then correction window open होगा कुछ time के लिए और exam से कुछ पहले जो है वो notification दे दिया जाता है for the admit card and बांकी के चीज़े So चीज़े बहुत कम time बचा हुआ है for next examination so be prepared And जिनका नहीं इस बार J.R.F. हुआ और बस जो next time time J.R.F. के लिए अवेल कर रहे हैं और जो beginners है और जो upcoming CSIR के लिए बहुत बेसब्री से इंतिजाड में है तो उनके लिए बहुत ही good news यह हो जाएगा कि वो इस exam को लेके बहुत seriously prepared करे तो two to three months रह गए है in your examination जो expect किया जा रहा है और चीजे नॉर्मल रही तो फिर इस बार जितने J.R.F. candidates को मिला उतने ही amount में J.R.F. सबको दिया जाएगा number of candidate उतने होंगे and LS award किया जाएगा I hope मेरा जो भी prediction है जो भी मैं बताई वो कहीं न कहीं सही हो क्यूंकि बागी के जितने भी मैं जो चीजे प्रेडिक्ट की हूं जितने भी आप मेरे चैनल पे जाके वीडियोस देख सकते हैं जो सिनेरियो रहा उसके हिसाब से मैंने प्रेडिक्ट किया और वो चीजे कहीं न कहीं सही निकली अभी ऐसा ही है कि जो मेरा प्रेडिक्शन है वैसा ही कुछ होगा वैसा ही एक्जाम कंड़क्ट होने का मोस्ट प्रवाइबली चांस है आपको समझ में आया होगा चीजे और आपके लिए यूसफुल रहा होगा यह इन्फोमेशन क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट का इस बार जो है वो क्लियर नहीं हुआ और वो लोग बहुत वरीड है तो वरीड होने की कोई जड़त नहीं है नेक्स्ट के लिए प्रिप्रेशन करें और जितना टाइम आप दे सकें अपने प्रिप्रेशन में प्रैक्टिस में रिविजन में वो आप दे और इस बार CSI-JRF आप लोग अवेल करें और विस यू क्यानल के साथ जुड़े रहें इस तरीके के इन्फरमिसन के लिए एंड थैंक यू सो मुच गाइज